दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 2003 में रिलीज हुई चार बड़ी फिल्मों के बारे में। जानेंगे इन सभी फिल्मों के Box Office collection के बारे में, Budget के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं ऋतिक रोशन की Koi mil gaya फिल्म की। तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 8 अगस्त 2003 में। ऋतिक रोशन, प्रीति जिंटा, रेखा और प्रेम चोपड़ा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था राकेश रोशन ने और 30 करोड़ रुपए के Budget में बनी थी ये फिल्म। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने 47 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 82 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर सुपरहिट साबित हुई थी। चलिए अब आपको बताते हैं संजय दत्त की मुन्ना भाई एमबीबीएस फिल्म के बारे में। तो 19 दिसंबर 2003 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। संजय दत्त, gracysingh, arshadwarsi और सुनील दत्त इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था राजकुमार हिरानी ने और 10 करोड़ रुपए के Budget में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 23 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 35 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर हिट साबित हुई थी। चलिए अब बात करते हैं अजय देवगन की Gangaajal फिल्म की। तो 29 अगस्त 2003 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Ajay Devgan, gracysingh और मोहन जोशी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था प्रकाश झा ने और 7 करोड़ रुपए के Budget में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 10 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 17 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर एवरेज साबित हुई थी। चलिए अब बात करते हैं शाहरुख खान की Chalte Chalte फिल्म की। तो 13 जून 2003 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। शाहरुख खान और ranimukherjee इस फिल्म में अहम किरदारों में थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था अजीज मिर्जा ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को शाहरुख खान, जूही चावला और अजीज मिर्जा ने। 11 करोड़ रुपए के Budget में बने इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 19 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 40 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर हिट साबित हुई थी। तो दोस्तों इन चारों फिल्मों में आपको कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद, कमेंट में फिल्म का नाम जरूर बताइएगा। THANK you.